हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं Vaibhav Dubey और यह है आपका प्यारा सा चैनल MPhy Center. स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के अध्याय नंबर 22 प्रकाश वैद्युत प्रभाव के Numerical को सॉल्व करेंगे। यह इस चैप्टर का लेक्चर नंबर दो है। इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 से आगे के Numerical को सॉल्व करेंगे। इसके पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एक से पंद्रह तक के Numerical को सॉल्व कर लिया है। जो Numerical है वह हम लोग Kumar Mittal के बुक से सॉल्व करते हैं, ये आप तो जानते ही होंगे। तो इस वीडियो में Kumar Mittal के बुक के कक्षा बारह फिजिक्स के अध्याय बाईस के सोलह नंबर के Numerical को हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सोलह जो कह रहा है वह है कि किसी धातु का कार्यफलन तीन दशमलव तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, किस निम्नतम आवृत्ति का तथा अधिक से अधिक दीर्घतम तरंग दैर्ध्य का फोटॉन इस धातु से फोटो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित कर सकेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सोलह बहुत ही आराम से सब क्वेश्चन को वन बाय वन करके हम लोग समझेंगे। कहीं से भी कोई दिक्कत किसी को आएगा तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि किसी धातु है उसका जो कार्यफलन है, कार्यफलन को हमने बताया था W से प्रदर्शित करते हैं, कितना दिया है, तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिया है, ठीक है ना। कह रहा है कि किस निम्नतम आवृत्ति, उस न्यूनतम आवृत्ति को हम लोग क्या बोलते हैं बताइए, म्यू नॉट बोलते हैं। इस म्यू नॉट का मान हमें क्या करना है, निकालना है। उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर पहले में आपसे पूछा, फिर दूसरा क्वेश्चन इसी में पूछ रहा है कि किस अधिकतम तरंग दैर्ध्य का फोटॉन, ठीक है ना, उस फोटॉन का तरंग दैर्ध्य अधिकतम लैम्डा नॉट से प्रदर्शित करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए पहले क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। हमें पता है जो कार्यफलन W होता है वह होता है एच म्यू नॉट। कार्यफलन W किसके बराबर होता है, एच म्यू नॉट के होता है। इसके लास्ट वाला जो वीडियो था लेक्चर नंबर वन वाला, उसमें हमने इसी फार्मूले से एकदम लास्ट नंबर वाला क्वेश्चन पंद्रह नंबर का क्वेश्चन सॉल्व किया था, आपको याद होगा तो याद होगा। W कार्यफलन होता है, एच क्या होता है, प्लांक्स कांस्टेंट होता है, म्यू नॉट क्या होता है बच्चों, वह न्यूनतम आवृत्ति जिसको देहली आवृत्ति कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए यहां से हमें क्या निकालना है, म्यू नॉट का मान निकालना है। तो mu naught is equal to हो जाएगा W के बटे एच हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहां से म्यू नॉट डब्लू, डब्लू का मान कितना दिया है, तीन दशमलव तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हमें किस में बदलना पड़ेगा, जूल में। तो जूल, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलने के लिए क्या करते हैं, एक दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस से गुणा कर देते हैं, बटे क्या है, एच। प्लांक्स कांस्टेंट का मान कितना होता है, छह दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस, ठीक है ना।
अब देखिए एक अंक पे दशमलव दशमलव से कैंसिल हो जाएगा, तैंतीस दूना छाछठ हो जाएगा, दो इससे कट जाएगा, जीरो दशमलव आठ हो जाएगा, ये दस के खाते माइनस चौंतीस ऊपर जाएगा, प्लस चौंतीस हो जाएगा, यानी mu naught is equal to कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव आठ गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस गुणे दस के घाते प्लस चौंतीस। यहाँ से mu naught is equal to कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो दशमलव आठ गुणे ये घट जाएगा, यानी दस के घाते कितना आएगा, पंद्रह आएगा, ठीक है ना। एक इधर कर देते हैं इसको, mu naught is equal to कितना हो जाएगा, आठ गुणे दस के घाते चौदह हर्ट्ज, ठीक है ना। ये आपका आ जाएगा देहली आवृत्ति का मान, ठीक है ना। Mu naught is equal to कितना, आठ गुणे दस के घाते चौदह। आंसर आपका यहीं तक दिया है तो आप तो यहीं तक लिखिए, कहीं से किसी को दिक्कत नहीं होगी। दूसरा क्वेश्चन हमसे पूछा क्या है, दूसरा क्वेश्चन हमसे पूछा है लैम्डा नॉट। देखिए हमने फार्मूला क्या पढ़ा है बताइए, W बराबर होता है एच न्यू नॉट। देखिए न्यू नॉट क्या होता है, न्यू नॉट क्या होता है, न्यू नॉट आपका होता है सी के बटे lambda naught. Nu naught lambda naught का जो गुणनफल होता है वह सी के बराबर होता है, तो न्यू नॉट का मान यहाँ पे रख देते हैं। अतः क्या हो जाएगा, W is equal to क्या हो जाएगा, W is equal to हो जाएगा एच न्यू नॉट की जगह हमें क्या रखना है, सी बटे लैम्डा नॉट। लैम्डा नॉट का मान हमें निकालना है तो लैम्डा नॉट इधर आएगा, लैम्डा नॉट इधर आया, क्या हो जाएगा, एच सी के बटे डब्ल्यू हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए lambda naught is equal to H, H का मान हमें पता है छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस। सी का मान तो सबको पता होता है, प्रकाश का वेग तीन गुणे दस के घाते आठ मीटर पर सेकेंड बटे डब्लू। डब्लू का मान कितना दिया है, तीन दशमलव तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हमें किसमें बदलना पड़ेगा, जूल में। इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलने के लिए क्या करते हैं, एक दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस उन्नीस से गुणा कर देते हैं। ये इससे कैंसिल होगा, दो बार जाएगा, ठीक है ना। दो तिहाई कितना हो जाएगा, छः। Lambda naught is equal to, देखिए दो का गुणा तीन में करेंगे छः, इधर दस के घाते माइनस चौंतीस प्लस आठ कितना हो जाएगा, दस के घाते माइनस छब्बीस, ये माइनस उन्नीस ऊपर जाएगा तो प्लस उन्नीस हो जाएगा, बटे कितना बचा है एक दशमलव छः, ठीक है ना। इधर से lambda naught is equal to कितना हो जाएगा, देखिए छः बटे एक दशमलव छः। अच्छा देखिए ये दशमलव हम हटा देना चाहते हैं, दशमलव हटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, साठ के बटे सोलह। इधर देखिए कितना बचेगा, दस के घाते माइनस सात। भाग दे देते हैं, सब सरल सरल है। Lambda naught is equal to कितना हो जाएगा, देखिए भाग देते हैं सोलह में बत्तीस, सोलह त्रिक अड़तालीस, बारह बचेगा, दशमलव बढ़ाएंगे एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है ना। सोलह सत्ते हो जाएगा क्या, लगभग सात बार जाएगा, तीन दशमलव सात गुणे दस के घाते कितना माइनस सात, ये आपका हो जाएगा। एंगस्ट्रॉम में बदलना है तो एंगस्ट्रॉम में बदलेंगे कैसे बताइए, तीन दशमलव सात गुणे दस के घाते माइनस सात है, दस के घाते माइनस तीन और दस के घाते प्लस तीन से क्या करते हैं, गुणा कर देते हैं, ठीक है ना। यहाँ से lambda naught is equal to हो जाएगा तीन दशमलव सात गुणे दस के घाते तीन, ये माइनस दस हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस दस। ये देखिए मीटर में आया है, इसको हम किस में चेंज करते हैं, एंगस्ट्रॉम में, क्योंकि तरंग दैर्ध्य को हमेशा एंगस्ट्रॉम में ही दिखाया जाता है। अब देखिए एक हज़ार का गुणा इसमें कर देते हैं, एक हज़ार का गुणा करेंगे तो सैंतीस हज़ार होगा, एक अंक पे दशमलव लगाए तो एक अंक पे दशमलव लगा देते हैं, ये दस के घाते माइनस दस मीटर था, इसको हटा देंगे तो क्या हो जाएगा एंगस्ट्रॉम में, यानी जो लैम्डा नॉट का मान होगा वह सैंतीस सौ एंगस्ट्रॉम होगा। लैम्डा नॉट का मान कितना होगा, सैंतीस सौ एंगस्ट्रॉम होगा। नोट कर लीजिए। अब देखिए जैसे आंसर दिया सैंतीस सौ पचास, तो यहाँ पे हमने क्या किया है, केवल एक अंक तक दशमलव लेकर गए हैं ना, ये तीन दशमलव सात तीन तक लेकर गए, और ले जाते तो पांच बार और जाता, ठीक है ना। ये जो हमने भाग दिया है इसको हम इसको काट दिया है, केवल क्या लिखा है, नियर अबाउट थ्री पॉइंट सेवन लिखा है ना। चलिए इसको सेवन फाइव भी कर देते हैं, कहीं से दिक्कत ना आए, ठीक है ना। सेवन फाइव कर दिया, ठीक है ना, यहाँ से सेवन फाइव हो जाएगा, ये सब भाग देंगे तो लगभग इतनी बार जाएगा ना यहाँ से, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा सैंतीस सौ पचास, ठीक है ना। एग्जैक्ट भाग दे करके लिखेंगे तो आपका सही आएगा। नोट करिए, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए, एकदम इजी है, कहीं से किसी को कोई दिक्कत नहीं आएगा। नोट कर लीजिए, क्वेश्चन नंबर सोलह है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कौन सा देखेंगे, सत्रह देखेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि किसी धातु का कार्यफलन छह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन के लिए इसकी तरंगदैर्ध्य ज्ञात कीजिए। रफ कर दें इसको। चले, क्वेश्चन सब इजी है, आसान है, कहीं से कोई क्वेश्चन मुश्किल नहीं पैदा करेंगे आपको। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखेंगे सत्रह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है कि किसी धातु का कार्यफलन, कार्यफलन को किसे प्रदर्शित करते हैं, W से। कार्यफलन कितना दिया है, छह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट। हमसे पूछ रहा है कि प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन के लिए इसकी तरंगदैर्ध्य ज्ञात कीजिए, लैम्डा का मान बताना है, ठीक है ना। लैम्डा का मान कैसे बताएंगे बताइए, W बराबर अभी अभी हमने क्या पढ़ा, एच सी के बटे लैम्डा। तो यहाँ से लैम्डा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बताइए, यहाँ से लैम्डा इज इक्वल टू हो जाएगा एच सी के बटे डब्लू। सॉल्व कर देते हैं, lambda is equal to H का मान कितना होता है, छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस। सी का मान कितना होता है? तीन गुणे दस के घाते आठ। डब्लू, डब्लू का मान देखिए कितना है, छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को किसमें बदलेंगे? जूल में। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलने के लिए एक दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस उन्नीस से गुणा, ये छः दशमलव छः पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। इधर देख लेते हैं क्या बचा है, लैम्डा इज इक्वल टू देखिए ये तीन बचा है, बटे में क्या है एक दशमलव छः है। अब घात वाला लिखते हैं, इधर दस के घाते माइनस चौंतीस बचा है, ये प्लस आठ बचा है, ये माइनस उन्नीस ऊपर जाएगा तो प्लस उन्नीस हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए इस दशमलव को हटा देते हैं तो क्या हो जाएगा, तीस के बटे सोलह हो जाएगा, माइनस चौंतीस प्लस आठ, देखिए उन्नीस आठ कितना हो जाएगा सत्ताईस, उन्नीस आठ सत्ताईस, और इधर घटाएंगे देखिए उन्नीस आठ सत्ताईस हो जाएगा, तीन सात हो जाएगा, दस के घाते कितना आया माइनस सात। इसका इसमें भाग देते हैं, लैम्डा इज इक्वल टू देखिए कितना हो जाएगा, सोलह इक्कम सोलह, चौदह बचा, लगभग सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस जाएगा, ठीक है ना, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस जाएगा, फिर बारह बचेगा, ठीक है ना, तो एक सौ बीस यानी सोलह सत्ते इतना लगभग जाएगा, गुणे दस के घाते माइनस सात ये मीटर है। अगर इसको हमें बदलना है एंगस्ट्रॉम में तो एक हज़ार से क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। अब तो बदलना आता है, एक हज़ार से गुणा भाग करेंगे, ये दस के घाते माइनस दस होगा तो एंगस्ट्रॉम में लिख देंगे, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा लगभग अठारह सौ सत्तर एंगस्ट्रॉम। अभी इसके जस्ट पहले हमने चेंज करके देखा कि ये कैसे चेंज हो रहा है, ठीक है ना, तो कितना आ जाएगा अठारह सौ सत्तर एंगस्ट्रॉम। अब देखिए यहाँ पे भी आप कहेंगे कि अठारह सौ पचहत्तर दिया है तो इसका जब भाग देंगे ना तो एक दशमलव आठ सात पाँच जाएगा, आठ सात पाँच जाएगा। भाग देकर के आप चेक करिएगा तो एग्जैक्ट आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए, सब सरल सरल है, ऐसा नहीं कि मुश्किल है, ठीक है ना। एकदम भाग देंगे आसानी से आपको आ जाएगा, कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं होगी। नोट कर लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, क्वेश्चन नंबर अठारह है। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है कि सोडियम का कार्यफलन दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ठीक है। स्पष्ट कीजिए कि क्या सात हजार एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य का प्रकाश उसके पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित कर सकेगा। सबसे पहले कहा कि एक सोडियम का पृष्ठ धातु का टुकड़ा है, उसका जो कार्यफलन है वह कितना है, दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। यानी कि अगर उसको कम से कम दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा मिलेगी तभी वहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। अगर इससे कम ऊर्जा होगी तो कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकल पाएगा। कार्यफलन यही होता है कि कम से कम उसको इतनी ऊर्जा दे तभी जाकर के इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। यानी सोडियम को दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा देंगे तभी इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, अदरवाइज नहीं निकलेगा। कह रहा है कि हम एक प्रकाश गिरा रहे हैं, ठीक है ना, उत्सर्जन के लिए इस नहीं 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 सात हजार एंगस्ट्रॉम का तरंग दैर्ध्य का प्रकाश उस पर गिरा रहे हैं, तो क्या वह प्रकाश इलेक्ट्रॉनों को निकाल सकेगा, ये निकालेंगे। तो हम निकाल लेते हैं सात हजार एंगस्ट्रॉम का जो प्रकाश है उसके पास कितनी ऊर्जा है। तो ऊर्जा निकालने के लिए E is equal to क्या होता है, एच सी के बटे लैम्डा, यही फार्मूला एनर्जी निकाल लेगा ना। तो यहाँ से एनर्जी निकाल लेते हैं। एच का मान कितना होता है, छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस। सी का मान कितना होता है बताइए, सी का मान आपका दिया है तीन गुणे दस के घाते आठ। उसके बाद लैम्डा, लैम्डा का मान कितना दिया है, सात हजार एंगस्ट्रॉम। देखिए सात हजार एंगस्ट्रॉम को मीटर में बदलेंगे तो दस के घाते माइनस सात हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ से इसको क्या करते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। E is equal to, अब ध्यान से एक और चीज समझिए, ये जो एनर्जी आएगी वह किस में आएगी, जूल में आएगी। एनर्जी जो हमने निकाला वह किस में आएगा, जूल में आएगा। लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दिया है तो उसको भी हम कन्वर्ट करेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है ना। तो जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कैसे चेंज करेंगे, जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चेंज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, आप लोग बताइए। जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चेंज करने के लिए एक दशमलव छह गुणे दस के आते माइनस उन्नीस से भाग देते हैं। अब ये जो हमारा रिजल्ट आएगा वह इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आएगा। अगर ये एनर्जी इससे ज़्यादा है या इसके बराबर है तो इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, अगर इससे कम आ गया तो कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा, क्योंकि सोडियम को कम से कम इतनी ऊर्जा चाहिए तभी इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, अदरवाइज नहीं निकलेंगे। चलिए सॉल्व करते हैं, चेक करते हैं कितना आता है। इज इक्वल टू, देखिए एक अंक पे दशमलव इधर लगा है, एक अंक पे दशमलव इधर लगा है, ठीक है ना, कैंसिल हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ से इसको करते हैं सॉल्व। चलिए लिख लेते हैं छाछठ गुणे तीन, इधर दस खाते माइनस चौंतीस है, देखिए दस के घाते माइनस चौंतीस प्लस आठ कितना हो जाएगा, माइनस छब्बीस। ये देखिए माइनस सात, चलिए एक बार और लिख लेते हैं नीचे, इधर सात गुणे कितना है, सोलह है, माइनस सात माइनस उन्नीस कितना हो जाएगा, माइनस छब्बीस हो जाएगा। देखिए माइनस सात माइनस उन्नीस माइनस छब्बीस, ये इससे क्या होंगे, कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है ना। अब इधर देखिए काट देते हैं, दो तिहाई छः, दो तिहाई छः, इधर दो अठे सोलह हो जाएगा, ठीक है ना। और तो कुछ कट नहीं रहा है, ठीक है ना। तैंतीस गुणे तीन, तैंतीस का गुणा तीन में करेंगे तो निन्यानवे, सात अठे छप्पन हो जाएगा, ठीक है ना। इसका इसमें भाग देंगे तो जब आप भाग देंगे तो हमने भाग दे करके रखा हुआ है, वो आएगा लगभग एक दशमलव सात सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसका इसमें भाग देंगे तो एक दशमलव सात सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगा। अब देखिए जो हमने तरंग दैर्ध्य दिया सात हजार एंगस्ट्रॉम का, वो ज़्यादा से ज़्यादा कितनी ऊर्जा दे सकता है, एक दशमलव सात सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट उस सोडियम को। लेकिन इलेक्ट्रॉन तभी बाहर निकलेंगे जब दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा उसको मिलेगी। तो क्या इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे? क्योंकि ये तरंग दैर्ध्य केवल इतनी ऊर्जा दे पाएगा, लेकिन उसको जरूरत है इतनी की, अर्थात कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकल पाएंगे। क्यों नहीं निकल पाएंगे? क्योंकि यह तरंग दैर्ध्य केवल इतनी ऊर्जा दे पा रहा है, लेकिन उसको जरूरत इतनी की है। ठीक है, कोई दिक्कत? नोट करिए, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह। ठीक है, सत्रह और अठारह बहुत सरल सरल क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए। कहीं से कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है ना, चीज़ें एकदम क्लियर है, कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं होगी। रफ कर देते हैं, ठीक है ना। अब क्लासेस आपको रेगुलर मिलेंगी, टाइम टेबल सब कुछ अब बन चुका है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर कौन सा है? उन्नीस है। ठीक, क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है? उन्नीस। देखिए क्या कर रहा है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कह रहा है कि एक पदार्थ के कैथोड से 6000 एंगस्ट्रॉन से अधिक तरंग दैर्ध्य की विद्युत चुम्बकीय तरंगे फोटो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन नहीं करती हैं। यानी कि 6000 से ज़्यादा अगर एंगस्ट्रॉन का तरंग दैर्ध्य होगा तो कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा। यानी ये क्या है? देहली तरंग दैर्ध्य है। देहली तरंग दैर्ध्य को किसे प्रदर्शित करते हैं? लैम्डा नॉट। लैम्डा नॉट का मान कितना दिया है? 6000 एंगस्ट्रॉन। यानी इसको अगर बदलना हो मीटर में तो छः गुणे दस के घाते माइनस सात मीटर लिख देंगे। कोई दिक्कत? अब कह रहा है कि इस कैथोड पर 4000 एंगस्ट्रॉन का प्रकाश डालें। इस कैथोड पर हम जो प्रकाश डाल रहे हैं, लैम्डा का जो मान दे रहे हैं वो कितना दे रहे हैं? 4000 एंगस्ट्रॉन का। ठीक है ना। तो लैम्डा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? चार गुणे दस के घाते माइनस सात मीटर। अब देखिए इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए ज्यादा से ज्यादा इतना तरंग दैर्घ्य, इससे ज्यादा होगा तो कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा। तो हम इतना दे रहे हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। अरे इससे कम ही तो देना है, तो ये वाला जो है इससे कम है, यानी इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। अब इलेक्ट्रॉन बाहर निकला तो पूछ रहा है कि उसके पास कितनी गतिज ऊर्जा होगी। इलेक्ट्रॉन बाहर निकला तो उसके पास कितनी, अब इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाते हैं। सपोज करते हैं ये हमारा कोई धातु का पृष्ठ है, यहाँ पे मान लेते हैं एक इलेक्ट्रॉन निकलना है, ठीक है ना। हमने जो प्रकाश गिराया, मान लेते हैं ये प्रकाश ज्यादा से ज्यादा आठ जूल ऊर्जा क्या कर सकता है, इस इलेक्ट्रॉन को दे सकता है। समझने के लिए इतना दे नहीं पाएगा, ठीक है ना। आठ जूल ऊर्जा ये इसको दे सकता है ज्यादा से ज्यादा, इससे ज्यादा ऊर्जा वो उसको नहीं देगा। अब मान लेते हैं ये जो इलेक्ट्रॉन है, यह इलेक्ट्रॉन दो जूल पाएगा तभी बाहर निकलेगा, इससे कम पाएगा तो बाहर नहीं निकलेगा। ये प्रकाश आया, इस इलेक्ट्रॉन को टोटल कितनी ऊर्जा दे दी?
दो जूल ऊर्जा दे दी। अब सॉरी आठ जूल ऊर्जा दे दी। अब इसको आठ जूल ऊर्जा मिलेगा, ये तुरंत क्या होगा, बाहर निकलेगा, क्योंकि इसको बाहर निकलने के लिए केवल दो जूल की ही आवश्यकता थी। जब ये इलेक्ट्रॉन ऐसे बाहर आएगा तो दो जूल आठ जूल में से तो दो जूल जो था वो खर्चा कर दिया बाहर निकलने में। अब बाकी का जो बचा है छह जूल, वह इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी के रूप में संचित रहेगा। बाकी का जो यहाँ पे एनर्जी है वह कैसा, काइनेटिक एनर्जी के रूप में है। बात समझ पाए? ये इलेक्ट्रॉन था, इस इलेक्ट्रॉन को इस पृष्ठ से बाहर निकलने के लिए दो जूल ऊर्जा की आवश्यकता थी। हमने प्रकाश गिराया, यह प्रकाश इस इलेक्ट्रॉन को कितनी ऊर्जा दे सकता है, आठ जूल ऊर्जा दे सकता है। यह प्रकाश आया, इसको आठ जूल ऊर्जा दिया, इसको दो जूल की जरूरत थी बाहर निकलने के लिए, बाहर निकला। यानी दो जूल ऊर्जा यह बाहर निकलने के लिए क्या करेगा, खर्च कर देगा। अब बाकी जो बचा है छह जूल, आठ जूल दिया है, दो जूल खर्चा किया, अभी छह जूल तो बचा है। ये छह जूल ऊर्जा क्या करेगा, इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी के रूप में संचित रहेगा। अतः जो काइनेटिक एनर्जी होगा, इसकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी वह क्या होगी, टोटल ऊर्जा, ठीक है ना, जो टोटल ऊर्जा उसने दिया है माइनस कम से कम ऊर्जा जो उसने बाहर निकलने में खर्चा कर दिया, उसको बोलते हैं डब्ल्यू। ये फार्मूला आपको याद है, ई के इज इक्वल टू होता है टोटल ऊर्जा माइनस डब्ल्यू, ठीक है ना। ये उसके पास इतनी काइनेटिक एनर्जी रहेगी, टोटल ऊर्जा उसने ली और कितना बाहर निकलने में खर्च की, इसको हमने प्रकाश वैद्युत प्रभाव, सॉरी आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण में प्रूफ करवाया है। फिर भी यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिटेल बता दिया। चलिए, ई के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, ई, उसके पास कुल कितनी ऊर्जा है, कुल ऊर्जा देने वाला क्या है, ये तरंग दैर्ध्य है। कुल ऊर्जा देने वाला कौन सा तरंग दैर्ध्य है, यही तरंग दैर्ध्य आकर के उस पर गिर रहा है ना, तो टोटल ऊर्जा उसको कितना कौन देगा, ये देगा। तो ये क्या हो जाएगा, एच सी के बट्टे लैम्डा माइनस कार्यफलन, वह न्यूनतम अधिकतम तरंग दैर्ध्य जो बाहर निकलने की आवश्यकता है, यानी ज्यादा से ज्यादा इसी तरंग दैर्ध्य पर ये बाहर निकलेगा, यानी यहाँ पे लिखेंगे हम लोग क्या, एच सी के बट्टे लैम्डा नॉट। ये सब चीजें क्लियर है, एकदम बढ़िया सा लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। ई के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एच सी, एच सी देखिए दोनों में कॉमन है क्या, कॉमन कर लिया, one upon lambda minus one upon one upon lambda naught. यही काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला है, ध्यान दीजिएगा। E K is equal to H C छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस, सी का मान कितना होता है तीन गुणे दस के घाते आठ, ठीक है ना। अब इधर देखिए तिर्यक गुणा करा देते हैं, एलसीएम लेकर के सॉल्व करेंगे, लैम्डा नॉट माइनस लैम्डा गुणे लैम्डा इंटू लैम्डा नॉट. ये बात समझना, इसका इसमें गुणा, इसका इसमें गुणा, नीचे वाले का नीचे वाले में गुणा।
ठीक है, इसी को सॉल्व करेंगे, हमारा रिजल्ट हमारा इंतजार कर रहा है। चलिए यहाँ से ई के इज इक्वल टू कितना होगा, ई के इज इक्वल टू हो जाएगा six point six multiplication by ten power minus thirty four गुणे कितना हो जाएगा तीन गुणे दस के घाते माइनस आठ। चलिए लैम्डा नाट का मान रखते हैं, लैम्डा नाट का मान कितना है छः गुणे दस के घाते माइनस सात, छः गुणे दस के घाते माइनस सात माइनस लैम्डा, सॉरी ये लैम्डा नॉट नहीं रहेगा, ये लैम्डा रहेगा। लैम्डा का मान कितना है चार गुणे दस के घाते माइनस सात बटे कितना हो जाएगा लैम्डा गुणे लैम्डा नॉट। लैम्डा का मान कितना है चार गुणे दस के घाते माइनस सात, लैम्डा नॉट का मान छः गुणे दस के घाते माइनस सात, ठीक है ना। ई के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा six point six multiplication by ten power minus thirty four T three into ten power minus T. यहाँ देखिए छः गुणे दस के घाते माइनस सात में से चार गुणे दस के घाते माइनस सात घट रहा है, तो यहाँ दस के घाते माइनस सात कॉमन लेंगे तो छः माइनस चार हो जाएगा, यानी छः माइनस चार में से कितना बचेगा दो। अरे दस के घाते माइनस सात दोनों में कॉमन, कॉमन लो, छः में से चार घट जाएगा कितना बचेगा दो, तो कितना हो जाएगा दो गुणे दस के घाते माइनस सात, ठीक है, बटे कितना हो जाएगा देखिए चार गुणे छः, चार गुणे छः गुणे दस घाते माइनस सात माइनस सात माइनस चौदह हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए तीन दूनी छः कैंसिल, अरे तीन का गुणा दो में करेंगे छः, छः छः से कैंसिल हो जाएगा, इधर काट देते हैं, ठीक है ना। ये क्या आ जाएगा एक दशमलव छः, देखिए चार एक कम चार, चार छः चौबीस, ठीक है। अभी ये जो एनर्जी आएगी वह किस में आएगी, जूल में आएगी बच्चों। इसको हमें किसमें बदलना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलना पड़ेगा। ये देखिए दस के घाते माइनस चौंतीस है, ये माइनस आठ है, नहीं प्रकाश का वेग प्लस आठ होता है, सॉरी सॉरी प्लस आठ है ना, प्रकाश का वेग क्या होता है प्लस आठ में होता है। ये क्या होता है माइनस सात, माइनस सात, ये माइनस चौदह ऊपर जाएगा प्लस चौदह, ठीक है ना। अब देखिए इतना हो गया, ये जूल में है, ये क्या है जूल में है, इसको हमें किसमें बदलना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए बताइए क्या करते हैं। अब इसको पहले सॉल्व कर लीजिए। देखिए चौदह आठ कितना हो जाएगा, चौदह आठ बाईस, ठीक है ना, बाईस में से ये घट जाएगा कितना बचेगा देखिए बाईस में से बारह और ये कितना हो जाएगा बारह सात उन्नीस, यानी इसको सॉल्व करेंगे दस के घाते माइनस उन्नीस आएगा, ठीक है ना। ये देखिए सही है ना, एक दशमलव छः। अब यहाँ से कितना हो जाएगा, यहाँ से कितना हो जाएगा, ई के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखिए ये जूल में आया ना, हमें किसमें चाहिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सॉरी जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए क्या करते हैं, एक दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस से हम लोग क्या करते हैं गुणा, ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, यानी उसके पास जो एनर्जी होगी वह लगभग एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी होगी, ठीक है ना। उसके पास जो एनर्जी होगी वह कितनी होगी, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की होगी। नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन नंबर उन्नीस को।
वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन नंबर उन्नीस को नोट करिए, एकदम आसान है, कहीं से कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, ठीक है, नोट करिए। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? क्वेश्चन नंबर बीस है। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है कि किसी धातु का पृष्ठ का कार्यफलन एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा के फोटॉन को धातु पृष्ठ पर आपतित होने पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा जूल में निकालनी है, ठीक है ना, जूल में हमें निकालनी है। सब सरल है, कितना आसान आसान क्वेश्चंस है इसमें, देखिए कितना आसान है। हालांकि न्यूमेरिकल्स आपके सब आसान होते हैं, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो चीज़ें आपको आसानी से आ जाएंगी। क्वेश्चन नंबर हम लोग क्या करेंगे, बीस देखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर कौन सा है, बीस। क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक आपका धातु का पृष्ठ है जिसका कार्यफलन, कार्यफलन कितना दिया है, कार्यफलन आपका दिया है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। उस पर जो टोटल एनर्जी आ रही है छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, टोटल एनर्जी कितना है, छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, तो उसके पास कितनी काइनेटिक एनर्जी बचेगी ये हमें निकालना है। तो जो काइनेटिक एनर्जी निकालने का फार्मूला होता है वो टोटल एनर्जी में से कार्यफलन को क्या करते हैं, घटा देते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे तो ई, ई का मान है छः, कार्यफलन कितना है एक, यानी ई के इज इक्वल टू आपका हो जाएगा पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लेकिन कहा है कि इसको हमें निकालना है किसमें, जूल में। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलते हैं कैसे, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलने के लिए एक दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस से क्या करते हैं, गुणा कर देते हैं। तो ई के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, सोलह पच्चीस अस्सी, एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, दस के घाते माइनस उन्नीस जूल। ये हमारा क्या है, आंसर है। कितना छोटा सा क्वेश्चन है बताइए। क्वेश्चन नंबर बीस आएगा एक नंबर में। ये सब क्वेश्चन आपको एक नंबर में देखने को मिलेंगे क्योंकि कॉन्सेप्ट वाली चीज़ है, ये आपको पता रहेगा तभी ये कर पाएंगे। भले ही छोटा है लेकिन ये पता है तभी होगा ना, तो ये कॉन्सेप्ट है इसलिए इसका नंबर आ सकता है। चलिए नोट करिए, नोट कर लीजिए। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं। क्या कह रहा है, कह रहा है कि किसी धातु का कार्यफलन छह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इस धातु पर सौ एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य की यक्स किरणें गिराई जाती है, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम गतिज ऊर्जा। देखिए अधिकतम गतिज ऊर्जा हमसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कहा कि एक आपका क्या है, धातु का कार्यफलन कितना दिया है, धातु के कार्यफलन को W से प्रदर्शित करते हैं, कितना है, छह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब आगे क्या कह रहा है कि सौ एंगस्ट्रॉम का तरंग दैर्ध्य, लैम्डा इज इक्वल टू कितना दिया है, 100 एंगस्ट्रॉम। सबसे पहले ये 100 एंगस्ट्रॉम उसको ज़्यादा से ज़्यादा कितनी एनर्जी दे पाएगा वो निकालेंगे, उस एनर्जी में से ये वाली घटा देंगे, काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, ठीक है ना। तो E is equal to क्या निकालने का फार्मूला है बताइए, एच सी के बटे lambda. E is equal to H का मान कितना है, छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस, सी का मान कितना है तीन गुणे दस के घाते आठ, लैम्डा, लैम्डा का मान बताइए कितना है, 100 एंगस्ट्रॉम। देखिए 100 को लिख सकते हैं 10 के घाते 2, एंगस्ट्रॉम को मीटर में बदलते हैं 10 के घाते माइनस दस मीटर। कितना आसान है। ई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, चलिए देखते हैं। देखिए छः दशमलव छः, ये जूल में इसको किसमें बदलना है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है ना। जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलते हैं, 10 के घाते माइनस चौंतीस है प्लस आठ है, कितना हो जाएगा बताइए। अच्छा ये 3 लिख देते हैं, माइनस चौंतीस प्लस आठ कितना हो जाएगा, माइनस छब्बीस बटे इधर कितना है दस के घाते प्लस दो माइनस दस यानी प्लस आठ, सॉरी माइनस आठ हो जाएगा। इसको बदलना किसमें है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए दस के घाते माइनस उन्नीस से क्या करते हैं, गुणा कर देते हैं, ठीक है। एक अंक पे दशमलव दशमलव है, चार से काट देते हैं, ठीक है। चार चौक सोलह होगा, इधर कितना हो जाएगा ध्यान से देखिए तो चार इक्कम चार, ठीक है, दो छः, यानी कि चार छंग चौबीस दशमलव पाँच हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ is equal to कितना हो जाएगा ध्यान समझिए। अच्छा चलिए इसको भी काट देते हैं, इसको भी काट देते हैं, चार चौक सोलह हो जाएगा, ठीक है ना। फिर चार एक कम चार हो जाएगा, दो जीरो बचेगा, दो जीरो यानी सॉरी चार एक कम चार चौक सोलह, चार एक कम चार एक जीरो, चार दूनी आठ, इतना आएगा। काट देंगे तो कितना चलिए लिख देते हैं चार दशमलव एक दो पाँच गुणे तीन गुणे दस के घाते माइनस छब्बीस बटे कितना इधर देखिए माइनस आठ माइनस सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है ना। अब E is equal to क्या होगा, तीन का इसमें गुणा करा देते हैं, तीन पचे पंद्रह, तीन दूनी छः एक सात, तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, ठीक है। तीन अंक पे दशमलव है लगा दिया, ये माइनस सत्ताईस ऊपर चला जाएगा तो प्लस सत्ताईस हो जाएगा क्या, हाँ प्लस सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। ई इज इक्वल टू यानी टोटल एनर्जी आ जाएगा बारह दशमलव तीन सात पाँच गुणे दस हो जाएगा, एक बचेगा। तो यहाँ से E is equal to कितना हो जाएगा एक सौ तेईस दशमलव सात पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यानी कि ये जो 100 एंगस्ट्रॉम का तरंग दैर्ध्य है वह ज़्यादा से ज़्यादा इतनी एनर्जी दे सकता है, इससे ज़्यादा एनर्जी नहीं दे पाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें से इतनी एनर्जी पा करके वो बाहर निकलेगा तो बचेगा कितना, यानी काइनेटिक एनर्जी होगा टोटल एनर्जी माइनस कार्यफलन work function. E K is equal to total energy कितना है एक सौ तेईस दशमलव सात पाँच, वर्क कितना कर रहा है बताइए, कार्यफलन है छः दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी ई के इज इक्वल टू हो जाएगा, घटा देते हैं तो एक सौ सत्रह दशमलव सात पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये आपका क्या है आंसर है। क्वेश्चन नंबर बीस इक्कीस, दोनों क्वेश्चन को वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए।
वीडियो को पॉज करके दोनों क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए, इजी है सब क्वेश्चंस, आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, रफ कर दें। चलिए देखिए सब क्वेश्चंस आसान है, कहीं से कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। वन बाय वन करके सभी क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व कराएंगे, कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? 21। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सॉरी इक्कीस तो हो गया, 22 देखना है। कराया कि 4400 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य का प्रकाश एक धातु के तल पर आपतित है, कार्यफलन 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इलेक्ट्रॉनों की संभव गतिज ऊर्जा। देखिए वही काम यहाँ भी करना है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 22 में क्या कह रहा है? कह रहा है कि 4400 एंगस्ट्रॉम, सबसे पहले कार्यफलन W का मान दिया है कितना, 2.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, जो तरंग दैर्ध्य आ रहा है उसका मान कितना है, 4400 एंगस्ट्रॉम। ठीक है ना। अब हमने क्या देखा बताइए, एनर्जी निकालने का फार्मूला एच सी बटे लैम्डा, तो यहाँ से E is equal to कितना हो जाएगा, एच, एच का मान कितना होता है छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस, सी का मान कितना होता है तीन गुणे दस के घाते आठ बटे लैम्डा, लैम्डा का मान कितना है 4400 एंगस्ट्रॉम है ना, इसको बदलेंगे मीटर में। ओके चले, E is equal to कितना आ जाएगा छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस गुणे तीन गुणे दस के घाते आठ। इसको देखिए क्या लिख रहे हैं, चौवालीस सौ को लिख दे रहे हैं चार दशमलव चार दस के घाते प्लस तीन। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, आसान है, सब चीज़ें आप कर सकते हैं। ठीक है, एक अंक पे दशमलव दशमलव से कैंसिल हो जाएगा, बाईस से काट देते हैं, बाईस दुना चौवालीस, बाईस तेइया छाछठ, तीन का गुणा तीन में करेंगे नौ, नौ बट्टे कितना हो जाएगा दो, ये वाला। ठीक है, माइनस चौंतीस प्लस आठ कितना हो जाएगा दस के घाते माइनस छब्बीस। ये देखिए प्लस तीन माइनस दस माइनस सेवन, माइनस सेवन ऊपर जाएगा प्लस सेवन हो जाएगा। ठीक है, इज इक्वल टू भाग दे देते हैं, फोर पॉइंट फाइव आएगा क्या, दस के घाते कितना हो जाएगा बताइए, इधर माइनस उन्नीस, माइनस उन्नीस। ठीक है, अब ये क्या आया है बताइए, जूल में। इस जूल को हमें किस में बदलना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए क्या करते हैं, जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए एक दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस से भाग देते हैं। ठीक है ना, ये दस के घाते माइनस उन्नीस इससे क्या होगा कैंसल, ये दशमलव इस दशमलव से क्या होगा कैंसल। ई का मान निकाल लेते हैं, कितना हो जाएगा देखिए सोलह दुना बत्तीस, सोलह त्रिक अड़तालीस, नहीं कटेगा, चलिए भाग देते हैं, भाग हमने दिया है शायद से, पर चेक करते हैं, भाग देंगे तो आपका जो आएगा वह 2.81 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगा। हमने भाग दिया है, ठीक है। इसका भाग इसमें देंगे कितना जा, कितना जाएगा, पैंतालीस बटे सोलह करेंगे तो कितना आएगा, दो दशमलव आठ एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब पूछ रहा है कितनी काइनेटिक एनर्जी इसमें होगी, तो काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए क्या करते हैं, total energy minus work function. तो काइनेटिक एनर्जी निकालना है, टोटल एनर्जी कितना है दो दशमलव आठ एक, वर्क फंक्शन कितना है इसका टू पॉइंट टू जीरो कह सकते हैं। ई के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखिए एक, ठीक है, सिक्स और इधर यानी जीरो, ठीक है, यानी कि उसके अंदर जो काइनेटिक एनर्जी होगी वह zero point six one electron volt की काइनेटिक एनर्जी होगी। वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर है आपका तेईस। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या कह रहा है कि किसी धातु के लिए प्रकाश वैद्युत का कार्यफलन, कार्यफलन दिया है W is equal to three point three, कार्यफलन कितना दिया है थ्री पॉइंट थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है ना। कह रहा है कि इसके पृष्ठ पर एक दशमलव दो गुणे दस के घाते पंद्रह हर्ट्ज की आवृत्ति वाला, यानी म्यू का मान यहाँ दिया है कितना, म्यू का मान कितना दिया है एक दशमलव दो गुणे दस के घाते पंद्रह हर्ट्ज, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपसे पूछेगा भाई काइनेटिक एनर्जी इसमें कितनी है, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी है बताइए। काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए सबसे पहले टोटल एनर्जी, ये आवृत्ति इसको टोटल कितनी एनर्जी दे सकता है, ये फार्मूला होता है एच न्यू, ठीक है, ई इज इक्वल टू आपका हो जाएगा एच का मान कितना छह दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस, न्यू का मान कितना दिया है one point two multiplication by ten point fourteen, ये क्या आएगा जूल में आएगा, ये किसमें जूल में। इसको बदलेंगे किसमें बताइए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए क्या किया जाता है, जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए क्या किया जाता है, एक दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस से भाग दिया जाता है, ठीक है। ये दशमलव इस दशमलव से कैंसल हो जाएगा, चार से इसको काट देते हैं, चार चौक सोलह, इसको काटेंगे तो चार एक कम चार, चार छंग चौबीस, फिर दो जीरो यानी चार पंजे बीस, फिर चार से काट देते हैं, चार चौक सोलह, चार एक कम चार दो, ठीक है, इतना आएगा, ठीक है। यानी ई का जो मान आ रहा है वह चार दशमलव एक दो पाँच गुणे, ये एक दशमलव दो भी है अभी, ये माइनस चौंतीस, देखिए माइनस चौंतीस प्लस पंद्रह घट जाएगा, माइनस उन्नीस आएगा, माइनस उन्नीस बटे कितना है दस के घाते माइनस उन्नीस, माइनस उन्नीस माइनस उन्नीस से कैंसिल हो जाएगा। चलिए गुणा करते हैं, बारह पंजे साठ, बारह दूना चौबीस छः तीस, बारह एक कम बारह तीन, पंद्रह, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस एक उनचास। कितने अंक पे दशमलव तीन एक चार, वन पॉइंट टू, यहाँ पे दशमलव लग जाएगा। यानी जो ई का मान आया वह कितना आया, four point nine electron volt. Total energy कितनी उसको मिली, इतना। निकलने के लिए कितना खर्च करेगा, थ्री पॉइंट थ्री। यानी जो काइनेटिक एनर्जी उसके अंदर होगी वह टोटल एनर्जी में से कार्यफलन को घटाने पर मिलेगी। टोटल एनर्जी उसको कितनी मिली बच्चों, टोटल एनर्जी मिली फोर पॉइंट नाइन, कार्यफलन कितना है three point three. This implies that E K is equal to कितना हो जाएगा सिक्स, इधर टू पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट। उसकी जो गतिज ऊर्जा होगी वह कितनी होगी, टू पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट की गतिज ऊर्जा होगी। नोट करिए, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे आपका वन रहेगा ना, देखिए तीन में से एक जाएगा तो क्या बचेगा, वन बचेगा, तो वन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। ये आपका क्वेश्चन नंबर बाईस है, वो क्वेश्चन नंबर तेईस है। दोनों क्वेश्चन वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए। नोट कर लिए, रफ कर दें। चलिए, आई थिंक ये सब सवाल आपको आ रहे होंगे, कहीं से किसी को दिक्कत नहीं। कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, गुणा भाग इधर उधर थोड़ा बहुत हो सकता है, हमारा भी हो सकता है, हो सकता है कुछ आंसर इधर उधर आ रहा हो, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। कॉन्सेप्ट आपको पता चल गया है। टोटल एनर्जी निकालेंगे, जो कार्यफलन है यानी जो निकलने में खर्च हो रहा है उसको घटा देंगे, जो आएगा वो इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी के रूप में रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा होगा, क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्या कह रहा है देखिए, कह रहा है कि तीन गुणे दस के घाते पंद्रह हर्ट्ज आवृत्ति की विकिरण एक प्रकाश विद्युत पृष्ठ पर गिरता है जिसका कार्यफलन चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है। पृष्ठ द्वारा उत्सर्जित प्रकाश इलेक्ट्रॉनों का अधिकतम वेग यहाँ पूछा है। यहाँ क्या पूछा है, वेग। सबसे पहले क्या करा है, जो आवृत्ति है वह तीन गुणे दस के घाते पंद्रह है। आवृत्ति कितनी है, तीन गुणे दस के घाते पंद्रह। और जो W का मान दिया है, W का मान वह कितना दिया है, W का मान आपका दिया है चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी इतना ऊर्जा वो खर्च कर देगा बाहर निकालने में। ठीक है, हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है बच्चों क्या, उसका अधिकतम वेग, किस वेग से वो बाहर निकलेगा। चलिए देखिए, हम काइनेटिक एनर्जी निकालने का क्या फार्मूला जानते हैं। काइनेटिक एनर्जी निकालने का फार्मूला होता है टोटल एनर्जी माइनस कार्यफलन, यही होता है। हाँ, काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम we square, गतिज ऊर्जा यही तो होता है। ई, ई निकालने का क्या फार्मूला है, एच न्यू माइनस डब्ल्यू तो हमें दिया है। अब सबकी वैल्यू को रखते हैं, एक बटा दो यम, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है, नाइन पॉइंट जीरो गुणे दस के घाते माइनस तीस किलोग्राम। भी का मान तो हमें निकालना है, एच हमें पता होता है छः दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस, ठीक है ना। डब्लू, डब्लू का मान कितना है बताइए, एच न्यू, यहाँ पे डब्लू, डब्लू का मान कितना दिया, आप ध्यान से समझिएगा। ये जो एनर्जी आएगी छह दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस चौंतीस इंटू न्यू, न्यू का मान कितना दिया है तीन गुणे दस के घाते पंद्रह, यही है ना। अरे एच न्यू, एच का मान इतना है, न्यू का मान इतना है, गुणा कर दिया। ये जो आएगा जूल में आएगा, जूल को हमें किसमें बदलना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बदलने के लिए दस के घाते माइनस उन्नीस से गुणा भाग दिया। बात समझ रहे हैं ना। या तो इसको जूल में बदलिए या फिर इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, दोनों सेम सेम रहेंगे तभी तो घटेगा। दोनों इलेक्ट्रॉन वोल्ट में रहेंगे तब घट जाएगा, दोनों जूल में रहेंगे तब घट जाएगा। एक जूल एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो कहाँ घटेगा। माइनस डब्लू, डब्लू का मान कितना है, डब्लू का मान कितना है चार। अच्छा चलिए इसको जूल में बदलते हैं क्योंकि वेग हमें निकालना है ना, वेग निकालना है तो हम क्या करेंगे, इसको जूल में बदलेंगे, ठीक है ना, जूल में बदलते हैं इसको। माइनस चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलने के लिए दस के घाते माइनस उन्नीस से क्या कर दिया, गुणा कर दिया, ठीक है। अब ये देखिए क्या होगा, इससे कैंसिल होगा, फोर पॉइंट फाइव आएगा, जो बचा है उसको लिखते चलते हैं, four point five multiplication by ten power minus thirty, यही होता है ना। एक बार चेक कर लेते हैं द्रव्यमान, द्रव्यमान एक बार चेक कर लेते हैं हम, ठीक है ना। द्रव्यमान माइनस वन होता है, सॉरी यहाँ पे माइनस थर्टी वन होता है, थर्टी वन होता है ना, ये आपको पता होना चाहिए। गुणे क्या है, B square is equal to, इधर देखिए क्या कुछ कॉमन है क्या, चलिए सॉल्व करते हैं। छः दशमलव छः का गुणा तीन में करते हैं, तीन छः अठारह, तीन छः अठारह एक उन्नीस, एक अंक पे दशमलव दस घाते माइनस चौंतीस प्लस पंद्रह, दस के घाते कितना हो जाएगा माइनस उन्नीस हो जाएगा। सोलह चौका कितना हो जाएगा चौंसठ, यानी छः दशमलव चार गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस हो जाएगा, ठीक है ना। ये पूरा का पूरा गुणे में उधर जाएगा, भाग में होगा, यानी B square is equal to कितना हो जाएगा। अब देखिए दस के घाते माइनस उन्नीस कॉमन है, कॉमन करेंगे तो क्या बचेगा, उन्नीस दशमलव आठ माइनस छः दशमलव चार गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस बट्टे कितना हो जाएगा, ये पूरी की पूरी क्वांटिटी चार दशमलव पाँच गुणे दस के घाते कितना माइनस इकतीस, ठीक है ना। B square is equal to कितना हो जाएगा, इधर घटाते हैं तो आठ में से चार जाएगा चार, नौ में से छः जाएगा तीन, ठीक है ना। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा इतना, ठीक है ना। अब बटे कितना हो जाएगा चार दशमलव पाँच, दस घाते माइनस उन्नीस और ये माइनस इकतीस ऊपर चला जाएगा प्लस इकतीस, ये एक अंक पे दशमलव दशमलव से कैंसल, यानी जो भी स्क्वायर की वैल्यू है वह एक सौ चौंतीस बटे पैंतालीस गुणे कितना हो जाएगा, इधर आपका बचेगा दस के घाते माइनस बारह, ठीक है ना। अब इसी को करना है सॉल्व, सॉल्व करते हैं ठीक है ना। V square is equal to कितना हो जाएगा, देखिए पैंतालीस बटे एक सौ चौंतीस है, तो ये आपका लगभग कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा। लगभग अगर 135 होता तो तीन बार जाता, तो लगभग लगभग ये कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा। तो तीन गुणे दस के घाते कितना हो जाएगा, माइनस बारह। V square is equal to, तो v बराबर इतना हो जाएगा अंडर रूट थ्री गुणे दस के घाते माइनस बारह, यानी v is equal to under root three का मान कितना होता है एक दशमलव सात तीन दो गुणे दस के घाते माइनस बारह बाहर निकलेगा दस के घाते छः मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। यही आपका क्या हो जाएगा, वेग हो जाएगा। नोट करिए कितना आसान है, एक दशमलव सात तीन दो गुणे दस के घाते माइनस छः मीटर पर सेकेंड। वीडियो को पॉज करके इसको नोट कर लीजिए, ठीक है, वीडियो को पॉज करिए। अच्छा यहाँ पे ये माइनस नहीं होगा, सॉरी, ये देखिए प्लस इकतीस तो प्लस बारह आएगा ना, ये भी प्लस बारह है, ये भी प्लस बारह, ये प्लस छः हो जाएगा। ये आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस को वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, वीडियो पॉज करके क्वेश्चन नंबर चौबीस को नोट करिए, नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा है क्वेश्चन नंबर पच्चीस। एल्युमिनियम धातु का कार्यफलन चार दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। इस पर दो हज़ार एंगस्ट्रॉम की प्रकाश किरणों को डालने से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों को रोकने के लिए विभवांतर ज्ञात कीजिए। देखिए इसके पहले वाले में जो भी हमने लगाया यहाँ वेग पूछा, अब कह रहा है विभवांतर निकालिए। ये भी सरल है, बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, अदरवाइज दिक्कत आपको होगी। चलिए क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन नंबर पच्चीस कह रहा है कि एल्युमिनियम धातु का कार्यफलन W कितना दिया है, चार दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। कह रहा है कि इस पर 2000 एंगस्ट्रॉम की प्रकाश किरणों को डालने से कितना, लैम्डा का मान कितना है, 2000 एंगस्ट्रॉम। इस एंगस्ट्रॉम को किसमें बदलेंगे, मीटर में, तो दो गुणे दस के घाते माइनस सात मीटर। तो विभवांतर पूछ रहा है बच्चों। सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी ई के इक्वल टू क्या होता है, टोटल एनर्जी माइनस डब्ल्यू होता है। ई के, ई के की वैल्यू बताइए, ई वी नॉट होता है क्या, निरोधी विभव, याद करिए स्टॉपिंग पोटेंशियल। काइनेटिक एनर्जी जो मैक्सिमम होती है वही we not के बराबर होती है, याद है। चलिए इज इक्वल टू क्या होता है, एच सी के बटे लैम्डा माइनस डब्ल्यू, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, एक दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस। We not, we not का मान तो हमें निकालना है। एच एच का मान कितना होता है, छह दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस चौंतीस। सी का मान कितना होता है, तीन गुणे दस के घाते आठ बटे लैम्डा। लैम्डा का मान कितना है, दो गुणे दस के घाते माइनस सेवन है, ठीक है। माइनस डब्लू, डब्लू का मान कितना दिया है, फोर पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसको जूल में बदलना है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में बदलने के लिए एक दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस से गुणा कर देते हैं। चलिए 1.6 multiplication by ten power minus nineteen V naught is equal to क्या हो जाएगा, ये इसको काट देते हैं 1.5 आएगा, 15 का गुणा छः में करेंगे पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह छक्का नब्बे, नौ निन्यानवे, एक अंक पे दशमलव लग जाएगा। ये दस के घाते माइनस चौंतीस प्लस आठ माइनस छब्बीस, ये माइनस सात ऊपर जाएगा प्लस सेवन हो जाएगा, माइनस छब्बीस प्लस सेवन दस के घाते माइनस उन्नीस हो जाएगा। माइनस कितना हो जाएगा इधर देखिए फोर पॉइंट टू, अच्छा गुणा करा देते हैं, सोलह दूना बत्तीस, सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ तीन सड़सठ, दो अंक पे दशमलव, हाँ दस के घाते माइनस उन्नीस, ठीक है। ये पूरा का पूरा गुणा में उधर जाएगा भाग में, यानी V naught is equal to, अब इधर देखिए दस के घाते माइनस उन्नीस को कॉमन लेते हैं तो कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट सेवन टू दस के घाते माइनस उन्नीस, ठीक है ना, बटे कितना हो जाएगा इधर देखिए दस के, आ, ये पूरा आएगा तो एक दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस होगा। V naught is equal to कितना हो जाएगा देखिए दस घाते माइनस उन्नीस माइनस उन्नीस से कैंसिल हो जाएगा, दस में से दो जाएगा आठ, आठ में से सात जाएगा एक, नौ में से छः जाएगा तीन, बटे कितना हो जाएगा एक दशमलव छः, इसको जीरो कर सकते हैं, दशमलव दशमलव से क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। We not का जो मान आएगा वह तीन सौ अठारह बटे कितना आ जाएगा एक सौ साठ, इसका इसमें भाग देंगे तो लगभग देखिए दो बार के जाएगा, देखिए दो बार से थोड़ा कम होगा तो भाग दे करके हमने ऑलरेडी रखा हुआ है, जो जाएगा वह जाएगा one point nine eight seven five, मात्रक क्या होगा वोल्ट होगा, ठीक है ना। भाग दे करके आप चेक करिएगा यही आएगा, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 25 है, एकदम आसान क्वेश्चन। I hope ये सब क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं होगी। वीडियो को पॉज करके नोट करिए, सब क्वेश्चन जितने आज इस वीडियो में बताए गए हैं आसान है, कहीं से किसी भी क्वेश्चन में कोई भी अगर आपको दिक्कत हो तो आप वीडियो पॉज करके अच्छे से समझिए, फिर भी दिक्कत आ रही है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो I hope ये सब वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होंगी। अगर कहीं से कोई समस्या है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। मिलेंगे अगले वीडियो में इसके आगे की Numerical के साथ, तब तक बेस्ट ऑफ लक।